एंट्रेंस में उर्दू देने वाले बच्चे, यानी जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था उसमें जो बच्चे उर्दू का पेपर दिए थे वो बच्चे ध्यान से समझेंगे कि उर्दू का कट ऑफ इस बार जो है कि 2024 का क्या रहने वाला है, इस बात को ध्यान से समझेंगे। तो देखिए इसमें कैटेगरी वाइज है, यानी कैटेगरी के हिसाब से जो है कि आपको सरकारी कॉलेज दिया जाएगा और उसी हिसाब से जो है कि कट ऑफ आएगा, ठीक है। चलिए तो देखिए जो बच्चे जनरल से हैं वो बच्चे ध्यान से सुनेंगे कि जनरल का जो इस बार उर्दू में जो बच्चे रखे हैं उसका जो कट ऑफ जाने वाला है वो आपका तिहत्तर से लेकर के अठहत्तर जो है कि आपका नंबर मतलब कि इस, इस हिसाब से जाने वाला है। अगर आपका जो है कि तिहत्तर नंबर से ज्यादा है, पचहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर या इसके बीच में आता है आपका, तो इतना आप गारंटी माने कि आपका जो है कि सरकारी कॉलेज आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको सरकारी कॉलेज मिल जाएगी। इसमें थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, जैसे कि आपका चार नंबर ऊपर नीचे ऐसे देखा जा सकता है, लेकिन एवरेज में यही रहने वाला आपका, ठीक है। उसके बाद में जो बच्चे ईडब्ल्यूएस से आते हैं उनका जो है कि अड़सठ से लेकर के चौहत्तर के बीच में आपका रहेगा, यानी जो बच्चे ईडब्ल्यूएस से आते हैं अगर उनका अड़सठ से लेकर के चौहत्तर के बीच में आता है उसका नंबर, तो उसका सिलेक्शन गवर्नमेंट कॉलेज में हो जाएगा। उसके बाद में जो ओबीसी से आते हैं उनका जो है कि सत्तर से पचहत्तर रहने वाला है। ईबीसी से जो बच्चे आते हैं उनका अड़सठ से लेकर के बहत्तर आने वाला है। और एससी के बच्चे जो हैं वो पैंसठ से लेकर के सत्तर रहने वाला है उसका कट ऑफ इस बार का। और जो एसटी के बच्चे हैं, जो एसटी से बिलोंग करते हैं, उनका जो है कि पैंसठ से लेकर के सत्तर, और जो पीएच से आते हैं वो उनका जो है कि साठ से लेकर के पैंसठ, और उसका जो फ्रीडम फाइटर से जो आते हैं उनका भी जो है कि साठ से लेकर के पैंसठ जो है कि उसका कट ऑफ रहने वाला है। और ये जो है कि सटीक जानकारी है, कोई फेक नहीं है। ये मैंने अपने जो पिछले वर्षों से जो मैं आपको deled की तैयारी करा रहा हूँ उसी से जो कि मैंने देखा, समझा और उसी के बाद में ये किया। और उसके बाद में आपको जो कि लगभग लगभग इस बार जो है कि साढ़े छह लाख जो है कि फॉर्म भरे गए हैं deled एंट्रेंस के लिए, तो इस बार हो सकता है उससे ज्यादा जो है कि कट ऑफ जाए। पिछले बार इससे कम गया था, लेकिन इस बार जो है कि इतना ही रहने वाला है या फिर इससे ज्यादा ही होगा कट ऑफ, लेकिन कम नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ही ज्यादा इस बार जो कि फॉर्म भरा गया और कंपटीशन भी बहुत ज्यादा है। उर्दू का भी जो है कि सबसे कम जो है कि उर्दू का कट ऑफ जाता है, लेकिन इस बार उर्दू में भी जो है कि बहुत सारे बच्चे पार्टिसिपेट किए हैं, तो इसीलिए जो है कि इसका भी कट ऑफ हाई जाने वाला है। तो ये रहा जो है कि आपका जो है कि एंट्रेंस एग्जाम में जो इस बार ट्वेल्थ में जो उर्दू पेपर रखे थे और एंट्रेंस में जो कि उर्दू का चयन किया और उसका पेपर दिए थे, उसका ये कट ऑफ रहा, ठीक है।